हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप फिफ्टी क्वेश्चन में आपका वेलकम है दोस्तों। तो ये वीडियो का दो सौ पचपनवा पार्ट है दोस्तों। इससे पहले भी दो सौ चौवन पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ डेली मिलने वाले आपको टॉप फिफ्टी क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि आने वाले राजस्थान की सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को, पूरा वीडियो देखना है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। चिड़वा का गांधी किसे कहा जाता है? आंसर है option number D, master Pyarelal Gupta को कहा जाता है चिड़ावा का गांधी। नेक्स्ट है, अशोक परमार को ऊपरमाल की जागीरी किससे प्राप्त हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Maharana Sanga से प्राप्त हुई थी ऊपरमाल की जागीरी अशोक परमार को। नेक्स्ट है, साधु सीताराम किस कृषक आंदोलन से संबंधित था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित था साधु सीताराम दास। नेक्स्ट है, राजस्थान में जाट क्षेत्रीय महासभा बनाई गई थी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में बनाई गई थी जाट क्षेत्रीय महासभा। नेक्स्ट है, कि किस वर्ष नींबूचाना अलवर के अंदर दुखांत घटना हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी के अंदर हुई थी नींबूचाना अलवर में दुखांत घटना। नेक्स्ट है, नैनूराम किस आंदोलन से संबंधित थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बूंदी किसान आंदोलन से संबंधित थे नैनूराम शर्मा। नेक्स्ट है, अणुव्रत आंदोलन के प्रवर्तक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आचार्य तुलसी जी है, जो कि अणुव्रत आंदोलन के प्रवर्तक है। नेक्स्ट है, बारदोनी सत्याग्रह निम्न में से संबंधित है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Sardar Vallabh Bhai Patel से संबंधित है बारदोनी सत्याग्रह। नेक्स्ट है, एक ही आंदोलन किस स्थान से प्रारंभ हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मातृकुंडिया स्थान से प्रारंभ हुआ था एक ही आंदोलन। नेक्स्ट है, मीणा क्षेत्रीय सभा का गठन था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी के अंदर हुआ था मीणा क्षेत्रीय सभा का गठन। नेक्स्ट है, मेवाड़ भील कॉर्प किस वर्ष स्थापित की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ सैंतीस ईस्वी के अंदर स्थापित की गई थी मेवाड़ भील कॉर्प।
नेक्स्ट है, मेवाड़ पुकार 21 सूत्री मांग पत्र का संबंध किससे था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मोतीलाल तेजावत से संबंधित था मेवाड़ पुकार 21 सूत्री मांग पत्र। नेक्स्ट है, बूंदी में रंग महल का निर्माण करवाया था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी छत्रसाल ने करवाया था बूंदी में रंग महल का निर्माण। नेक्स्ट है, हमीर के कोटि कोटीय जन का निर्देशक था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी विश्वरूप था, जो कि हमीर के कोटीय जन का निर्देशक था। ने सवाई जयसिंह के सवाई जयसिंह के राजकवि जिसने राम रासा की रचना की थी। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D Krishna Bhatt ने की थी राम रासा की रचना। नेक्स्ट है, महाराणा प्रताप ने कितने वर्षों तक शासन किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी चौबीस वर्षों तक शासन किया था महाराणा प्रताप ने। नेक्स्ट है, तुगा के युद्ध में कौन पराजित हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी महादजी सिंधिया पराजित हुआ था तुगा के युद्ध में। नेक्स्ट है, महाराजा स्कूल जयपुर की स्थापना हुई थी। आंसर है ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ चौवालीस ईस्वी के अंदर हुई थी महाराजा स्कूल जयपुर की स्थापना। नेक्स्ट है, मुगलों के साथ समर्पण और संयोग की नीति का पालन करने वाला प्रथम राज्य था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी कोटा राज्य था, जो कि समर्पण और संयोग की नीति पालन करने वाला राज्य था मुगलों के साथ। झुंझुनू में मुस्लिम राज्य झुंझुनू में मुस्लिम राज्य का संस्थापक था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मोहम्मद खां था झुंझुनू में मुस्लिम राज्य का संस्थापक है। नेक्स्ट है, चावंडों का सबसे प्राचीन राज्य कौन सा था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बीकानेर था, जो कि चावंडों का सबसे प्राचीन राज्य था। नेक्स्ट है, टोंक में सुनहरी कोठी का निर्माण कौन से नवाब द्वारा करवाया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B Ibrahim Khan के द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट, महाराणा कुंभा को विषम घाटी पंचानन कहा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ए व बी दोनों, मतलब रसिक प्रिया और कीर्ति स्तंभ, इन दोनों ग्रंथों में कहा गया है विषम घाटी पंचानन महाराणा कुंभा को। नेक्स्ट है, महाराणा कुंभा द्वारा रचित संगीत राज कितने भागों में विभक्त है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नौ भागों के अंदर विभक्त है संगीत राज। नेक्स्ट है, बादशाह ने मेवाड़ के राणा को आपस के समझौते से अधीन किया था, न कि बल से, यह कथन किसने कहा है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, sir Thomas Roe ने यह कथन कहा है कि जो मेवाड़ के राणा है उसको समझौते के अधीन किया था, न कि बल से बादशाह ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान कुंभ? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मुनि जिन विजयसूरी कुंभा के दरबार में नहीं था। इसके अलावा टिल्ला भट्ट, मुनि सुंदर सूरी, नाथा, ये तीनों ही विद्वान कुंभा के दरबार में थे। नेक्स्ट है, तूगा के युद्ध में कौन पराजित हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, महादजी सिंधिया पराजित हुआ था तूगा के युद्ध में। नेक्स्ट है, राणा कुंभा को राजस्थान का अभिनव भारताचार्य कहा गया है क्योंकि? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वे संगीत प्रेमी थे, इसलिए कुंभा को अभिनव भारताचार्य कहा गया है। नेक्स्ट है, महाराणा प्रताप का जन्म कुंभलगढ़ के किस प्रसिद्ध महल में हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बादल महल में हुआ था महाराणा प्रताप का जन्म। नेक्स्ट है, राणा राज सिंह का समकालीन था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, औरंगजेब था राणा राज सिंह का समकालीन। नेक्स्ट है, महाराणा कुंभा द्वारा रचित संगीत राज्य कितने कोशों में विभक्त है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पांच कोशों में विभक्त है। नेक्स्ट है, हल्दीघाटी के युद्ध में मुगलों और महाराणा के सैनिकों के साथ साथ दोनों पक्षों के जिन हाथियों ने बहुत वीरता दिखाई थी, उनके नाम थे। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B Luna, Ram Prasad, Gajmukt, Gajraj. ये चार हाथी थे जिन्होंने वीरता दिखाई थी हल्दी घाटी के युद्ध में। नेक्स्ट है, महाराजा अनूप सिंह काल शासन कब से कब तक रहा था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी से लेकर सोलह सौ अट्ठानवे ईस्वी तक रहा था महाराजा अनूप सिंह का शासनकाल। नेक्स्ट है, राव जैसी के पुत्र जिन्होंने गिरी सुमेल के युद्ध में किसकी सहायता की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब शेरशाह सूरी की सहायता की थी। नेक्स्ट है, महाराजा राय सिंह की मृत्यु कब पर हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से सोलह सौ बारह ईस्वी के अंदर बुरहानपुर के अंदर हुई थी महाराजा राय सिंह की मृत्यु। नेक्स्ट है, सुर सिंह के देहावसान के बाद बीकानेर के सिंहासन पर कौन बैठे थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द महाराजा कर्ण सिंह बैठे थे बीकानेर के सिंहासन पर। नेक्स्ट है, बीकानेर राज्य तथा मुगलों के बीच प्रथम संधि पर हस्ताक्षर करने वाला शासक कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है कल्याणमल थे, जो कि बीकानेर राज्य और मुगलों के मध्य संधि पर हस्ताक्षर करने वाले शासक थे। नेक्स्ट है, बीकानेर रियासत के भारत संघ में विलय के समय महाराजा थे। तो श्री सादुल सिंह जी थे महाराजा जब भारत संघ में विलय हुआ था बीकानेर रियासत का। नेक्स्ट है, बीकानेर का कौन सा शासक अकबर और जहांगीर दोनों की सेवा में रहा था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है राय सिंह शासक रहा था, जो कि अकबर के साथ साथ जहांगीर की भी सेवा में रहा था। नेक्स्ट है, मतीरे की रा नेक्स्ट है, मतीरे की राड किनके बीच हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द नागौर और बीकानेर के मध्य हुई थी मतीरे की राड। नेक्स्ट है, जूनागढ़ किले का निर्माण कब करवाया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी के अंदर कराया गया था जूनागढ़ किले का निर्माण।
नेक्स्ट है, राव कल्याणमल के बाद बीकानेर का शासक कौन बना था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द राय सिंह बना था, जो कि बीकानेर का शासक बना था राव कल्याणमल के बाद में। नेक्स्ट है, जहांगीर ने राय सिंह को कितने जात का मनसब प्रदान किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है पाँच हजार जात का मनसब प्रदान किया था जहांगीर ने राय सिंह को। नेक्स्ट है, करमचंद वशी कीर्तन काव्यम में राय सिंह को क्या कहा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से राजेंद्र कहा गया है राय सिंह को करमचंद वंशो कीर्तन काव्य के अंदर। नेक्स्ट है, राय सिंह ने बीकानेर के किले का निर्माण कब करवाया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी के अंदर करवाया था बीकानेर के किले का निर्माण राय सिंह ने। नेक्स्ट है, राय सिंह की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द बुरहानपुर में हुई थी राय सिंह की मृत्यु। नेक्स्ट है, बीकानेर के किस शासक ने अकबर और जहांगीर दोनों का विश्वास प्राप्त था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से राय सिंह को प्राप्त था। नेक्स्ट है, बाबर के भाई कामरान को किसकी और कब परास्त किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द राव जयसिंह ने पंद्रह सौ चौंतीस में बाबर के भाई कामरान को परास्त किया था। नेक्स्ट है, हुरडा भीलवाड़ा मेवाड़ सम्मेलन 17 जुलाई 1734 को मराठों की सुरक्षा के लिए आयोजित किया गया था, जिसका आयोजन सवाई जयसिंह ने किया था, उसकी अध्यक्षता की थी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब जगत सिंह ने की थी हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता। नेक्स्ट है, जाटों का प्लेटो या अफलातून कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है सूरजमल जाट को कहा जाता है जाटों का प्लेटो या अफलातून। नेक्स्ट है, तो बताए कि प्रताप के घोड़े चेतक। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है बलीचा गांव राजसमंद में स्थित है प्रताप के घोड़े चेतक की छतरी। नेक्स्ट है।